अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस के उपलक्ष्य में भिलाई में दिव्यांग खेल महोत्सव उड़ान का आयोजन किया गया। इस खेल महोत्सव में विभिन्न जिलों के दिव्यांग स्कूलों के 400 से अधिक बच्चों ने हिस्सा लिया। भिलाई इस्पात संयंत्र के प्रभारी निदेशक अनिर्बान दास गुप्ता ने महोत्सव का शुभारंभ किया। इस दौरान बच्चों के लिए खेलकूद की स्पर्धाएँ आयोजित की गई, जिसमें बच्चों ने पूरे उत्साह के साथ भाग लेकर अपनी खेल दक्षता का प्रदर्शन किया। महोत्सव में दिव्यांग बच्चों के लिए पेंटिंग प्रतियोगिता भी रखी गई थी, जिसमें बच्चों ने अपनी प्रतिभा को प्रदर्शित किया। इस दौरान दिव्यांग स्कूलों के बच्चों द्वारा तैयार की गई अन्य वस्तुओं की प्रदर्शनी भी लगाई गई, जिसका अतिथियों द्वारा अवलोकन किया गया। अनिर्बान दास गुप्ता ने मीडिया से चर्चा में दिव्यांग बच्चों को उनकी विलक्षण प्रतिभा का धनी बताते हुए लोगों को इनके उत्साहवर्धन के लिए आगे आने की अपील की।
अब इन बच्चों में इतनी प्रतिभा है और हमें खुशी है कि उन्होंने अपने प्रतिभा का यहाँ पर प्रदर्शन किया है और आगे चल के हम लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं, बात भी हुई कि जो प्रतिभा है इनको हम लोगों में बांटे भी, ताकि इन संस्थाओं को थोड़ा सा, ये बच्चों को थोड़ा पैसा मिले और इनको और इनकी खुशी और भी बढ़ जाए और ताकि ये जो इनके प्रतिभा है ये भी और भी उभर के आए।
वहीं आयोजन के संयोजक प्रदीप पिल्लई ने बताया कि पिछले कई वर्षों से उनकी संस्था दिव्यांग बच्चों के लिए यह आयोजन करती आ रही है, जिसका मकसद इन बच्चों की प्रतिभा में निखार लाना है।
ये हमारा जी फाउंडेशन का उड़ान कार्यक्रम दिव्यांग बच्चों के लिए जो आयोजन करते हैं हम लोग, ये नौ नौवां साल है, नाइन्थ ईयर कंटिन्यूस। इस साल पिछले तो तीन साल से हम लोग ये भी करवा रहे हैं, पेंटिंग भी करवा रहे हैं। और हम लोग का मेन मकसद ये है कि पूरे बच्चों को, जितने भी स्पेशली बच्चे हैं, उन सबको एक मंच प्रदान करना, उसी के लिए हम लोग सब ये काम कर रहे हैं विगत नौ सालों से।
समारोह में बीएसएफ के डीआईजी बीएस पंथे तथा भिलाई इस्पात संयंत्र के कार्यपालक निदेशक डॉक्टर रविंद्रनाथ विशेष रूप से मौजूद थे। उन्होंने इस दौरान खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले बच्चों तथा उनके शिक्षकों को सम्मानित किया।